नमस्कार, जय माता दी। मैं हूं आपकी अपनी Life Designer Acharaya Jeetu Singh। अगर आपके शत्रु आपको परेशान कर रहे हैं, आगे नहीं बढ़ने दे रहे, तरक्की नहीं करने दे रहे, कष्टों ने घेर रखा है, बहुत काम रुक जा रहे हैं, केतु ग्रह से परेशान है, भाई बहुत ज़्यादा दिक्कतें, एक नहीं जाने कितनी दिक्कतों का सामना आपको करना पड़ रहा है। भाई एक एक करके हम आपकी सारी समस्याओं के समाधान आप ही को बताएंगे कि आपको कैसे निकालने हैं। श्री काल भैरव अष्टमी, काल भैरव की अगर हम बात करते हैं तो भैरव का अर्थ है भय, भय का हरण, यानी भय को अपने दूर दूर भगाने का तरीका काल, काल भैरव अष्टमी में ही है। और अगर आपका भय खत्म हो गया तो समझो आपकी तरक्की पास आना शुरू हो गई, आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ना शुरू हो जाएगा। भाई बहुत बार ऐसा होता है कि जब आप तरक्की की सीढ़ियां चढ़ते हैं तो अपने आप आपके दुश्मन बनना शुरू हो जाते हैं। चाहे जिन्होंने आपको खुद ही तरक्की की सीढ़ियां चढ़ाई हो वो भी आपका बहुत बड़ा दुश्मन बन जाता है, क्योंकि बर्दाश्त तो बहुत ही कम होता है। जब आप तरक्की करते हैं तो कैसे बर्दाश्त कर लेंगे, नहीं होता है ना, तो कोई बात नहीं, दुश्मन बन जा रहे हैं कोई बात नहीं। काल भैरव अष्टमी के आगे किसी की नहीं चलती, काल भैरव सबका ही हिसाब किताब कर सकते हैं। तो आपको सबसे पहले वो भय खत्म करना है, वो डर खत्म करना है जिस डर के साए में आप पनप रहे हैं, जिस डर के साए में आप जी रहे हैं। ये भय सबसे पहले खत्म होगा अगर आप काल भैरव अष्टमी की सही तरीके से विधि विधान से पूजा अर्चना कर लेते हैं, आराधना कर लेते हैं। फिर आती है बात कि भैरव शब्द जो है, आपको मालूम है कि किन शब्दों से बना हुआ है। तीन ऐसे शब्द जिससे भैरव शब्द का निर्माण हुआ है, ब्रह्मा, विष्णु और महेश। तीन एनर्जीज से सम्मिलित है ये भैरव अक्षर। तो आपके जीवन में कोई कष्ट नहीं आने देगी ये भैरव अष्टमी, यकीन मानिए। गुप्त शत्रुओं को या फिर सामने वाले शत्रुओं को, उनको तो ढेर सबसे पहले करेगी ये भैरव अष्टमी। आपको अनवांटेड प्रॉब्लम्स में अगर फंस गए हैं तो उससे निपटारा करेगी ये भैरव अष्टमी। कोई केस ऐसा चल रहा है जिसके बीच में आप उलझे हुए हैं, आप गुनाहगार नहीं हैं लेकिन आप फंस चुके हैं किसी केस के चक्कर में, तो उससे मुक्ति मिलेगी आपको, ये भैरव अष्टमी आपको ये मुक्ति दिलाएगी। फिर आती है बात कि केतु ग्रह से आपको लगता है कि परेशान है, केतु ग्रह मुझे सपोर्ट नहीं कर रहे। वैसे तो केतु बहुत बड़े अध्यात्म के कारक कहे जाते हैं, और ऐसे में आपके लिए अगर कोई रोल अच्छा जीवन में आपकी कुंडली में नहीं अच्छा निभा रहे हैं तो केतु ग्रह भी शांत होंगे। तरीका हम आपको बताने वाले हैं कि आपको भैरव अष्टमी पर क्या करना है कि आपने इन सारी समस्याओं के समाधान निकाल लेने हैं।
शुरुआत करते हैं सबसे पहले आप, क्योंकि आपने भय खत्म करना है, दुश्मन ढेर करने हैं, केस से मुक्ति चाहिए, कष्टों से मुक्ति चाहिए, एक डर का साया खत्म करना है और साथ के साथ बीमारियों को भी खत्म करना है, स्ट्रेस को भी खत्म करना है, पूजा पाठ में भी मन लगाना है आपने। तो बहुत सारी चीजें हैं, अब आपको बताने वाले हैं कि आपने क्या करना है। सबसे पहले जो मेन चीज आपको करनी है, एक, आपने डॉग्स को दुत्कारना नहीं है। स्ट्रीट डॉग होते हैं, आवारा डॉग्स होते हैं, कई बार हमारे घर की दहलीज के पास या फिर ऑफिस के दहलीज के पास आ जाते हैं, तो हम डंडा लेकर के उन्हें भगाने की कोशिश करने लग जाते हैं। डंडा लेकर के, ऐसे भी नहीं, डंडा लेकर के। तो आप यकीन मानिएगा, सबसे पहले तो तकलीफें यहीं से आपकी शुरू हो जाती हैं, कष्ट यहीं से शुरू हो जाएंगे आपके। उसके बाद में बाकी निपटारे भी हम बताएंगे कि आपको कैसे निकलना है, क्या करना है, किन तरीकों से आपने छुटकारा पाना है। लेकिन जब हम बात कर रहे हैं कि किसी भी समस्या को काटने का, क्रॉस लगाने का, तो सबसे पहले हमने उस नेगेटिविटी को छोड़ना जो कहीं ना कहीं हमारी जिंदगी में, हमारे जीवन में घर कर चुकी है। भाई डॉग्स तो आपका कुछ नहीं बिगाड़ पड़ रहे हैं, आपको कुछ कहा तो नहीं उन्होंने, फिर हम क्यों दुत्कारने लगते हैं उन्हें। सबसे पहला काम आप ये बंद कर दीजिए। इससे आपकी दो चीज़ें बड़ी स्ट्रांग हो जाएंगी। एक, आपको अनवांटेड केस में जो आप उलझे हुए हैं, पहले उससे निपटारा होना, उससे छुटकारा मिलना आपको शुरू हो जाएगा। दूसरी बात, आपको सफलता मिलना शुरू हो जाएगी। तीसरी बात, भगवान की तरफ आपका ध्यान भी लगेगा, पूजा पाठ की तरफ आपका ध्यान लगना शुरू हो जाएगा। फिर तीसरी बात आती है कि आपको शिव आराधना बहुत करनी चाहिए। भैरव शिव के गण और मां पार्वती के अनुचर माने जाते हैं। तो ऐसे में अगर आपने भोलेनाथ का आशीर्वाद चाहिए, मां पार्वती को मनाना है, कोई भी इच्छा पूर्ण करानी है, तो आप भैरव की आराधना करना शुरू कर दीजिए। और भैरव की आराधना करने से आपके शत्रुओं से मुक्ति मिलेगी, आपके संकटों से मुक्ति मिलेगी, आपके कोर्ट कचहरी के जितने मुकदमों में फंसे जा रहे हैं, उलझे जा रहे हैं, बेवजह आपका पैसा लगता जा रहा है, उससे मुक्ति मिलेगी। और साथ के साथ आपके अंदर एक ऐसी पॉजिटिव एनर्जी का संचार होगा जिसके चलते आप अपने जीवन के हर कदम बहुत ही सफलता की तरफ लेकर के जाएंगे। फिर आती है बात कि हम कई बार ऐसी तकलीफ से गुजरते हैं जिसके ना तो हम कहीं बता सकते हैं, कोई ऐसी प्रॉब्लम, ऐसी समस्याएं आपके जीवन की घर कर चुकी होती है। कई बार हमें लगता है कि अगर ये समस्याएं हम घर में बताएंगे तो घर के लोग परेशान, बाहर जा कर के बताएंगे तो वहां से हमें ही होगा नुकसान, तो अब जाएं कहाँ, किस ओर जाएं। उन लोगों के लिए भी एक रामबाण उपाय है जो आपने इस समय इस विधि में भैरव अष्टमी पर करना ही है।
ओम भैरवाय नमः, ओम भैरवाय नमः। इस मंत्र का जाप आपने एक तो सुबह करना है, लेकिन करना है सूर्य उदय के बाद, सूर्योदय से पहले नहीं। स्नान पहले कर लीजिए, निवृत्त आप पहले हो जाइए, फ्री हो जाइए आप सारी क्रियाओं से, विधियों से, लेकिन ये जो जाप है ये आपने सूर्य उदय के बाद में ही करना है। और कम से कम तीन माला जाप आपने भैरव अष्टमी के दिन जरूर करना है। ध्यान दीजिएगा, तीन माला जाप कम से करना है। और दूसरा जाप आपने करना है शाम को सूर्य अस्त से कम से कम 35 मिनट पहले, सूर्य अस्त के 35 मिनट पहले आपने इस जाप को करना है। तीन माला जाप ओम भैरवाय नमः, ओम भैरवाय नमः, इस मंत्र का जाप आपने शाम को भी करना है, लेकिन सूर्य अस्त से 35 मिनट पहले ही करना है। और उसके बाद आपने किसी भी स्ट्रीट डॉग को, आवारा डॉग को आपने जा करके भोजन जरूर देना है। वो आपकी इच्छा है, आप क्या देना चाहते हैं। मिल्क दान कर सकते हैं, यानी मिल्क भी डाल सकते हैं आप, दूध कच्चा उबला हुआ नहीं होना चाहिए, या फिर आप घर से बनी हुई रोटी ले जाइएगा, वो दे सकते हैं। तो आपको ये ज़रूर विधियां दो तो करनी करनी, एक तो मंत्र जाप और दूसरा आपने स्ट्रीट डॉग को दुत्कारना नहीं है। इनफैक्ट आपने अन्न ज़रूर खिलाना है। भैरवाष्टमी के दिन ही आपने इस उपाय को ज़रूर करना है। आप देखिएगा आपके जीवन में कैसा चमत्कार होता है। शत्रु कम तो तरक्की ज़्यादा, शत्रु कम तो टेंशन खत्म, शत्रु कम तनाव खत्म, शत्रु कम तो आपकी एनर्जी नेगेटिव नहीं पॉजिटिव होगी। और केस से बच जाएंगे तो धन बच जाएगा, तकलीफों से बच जाएंगे तो स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, धन बचेगा तो खुशियां घर में बनी रहेंगी। तो कुल मिला करके ये काल भैरव अष्टमी आपके जीवन में बहुत सुकून के पल दे सकती है। एक नहीं हजारों आशीर्वाद आपको मिल सकते हैं, क्योंकि जब हम नेगेटिव को नेगेटिव तोड़ते हैं, नेगेटिविटी को तोड़ते हैं, तो हमारे कदम पॉजिटिविटी की तरफ बढ़ते हैं। तो आज के बाद आप ध्यान रखिएगा, आवारा डॉग्स को दुत्कारना नहीं है।
अगर हो सके तो अन्न ज़रूर खिलाना है। तो आप लोगों ने अभी तक अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ के साथ नोटिफिकेशन बटन जो बेल आइकन बना होता है उसे ऑल में ज़रूर सेलेक्ट कर लीजिए। ऑल लिखा हुआ आएगा ताकि आपके पास मेरी ऑल वीडियोस, सारी वीडियोस आप तक पहुंच जाएंगी। शेयर कीजिए इस चैनल को, लिंक को और साथ के साथ इन वीडियोस को। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, पॉजिटिव रहिए। पॉजिटिव रहते हैं तो हम हर समस्या से दूर रहते हैं। जल्दी हाजिर होंगे एक अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।